ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay now let's start.
नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है E-Study with Anilsir. और आज का जो टॉपिक है वो है samanya adhyayan. जी फ्रेंड्स, आज हम लोग इसमें samanya adhyayan के 20 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और बता दूं कि सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सारे क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। सो ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि किस देश में क्रिसमस का त्यौहार गर्मियों में मनाया जाता है। आपको बताना है कि किस देश में क्रिसमस का त्यौहार गर्मियों में सेलिब्रेट करते हैं। तो आपके जो विकल्प हैं वो इस प्रकार हैं। पहला आपका यहाँ पर है जापान, दूसरा है भारत, तीसरा है ऑस्ट्रेलिया, चौथा है अमेरिका। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या है? जापान है, भारत है, ऑस्ट्रेलिया है या फिर अमेरिका है। तो बता दो इसका जो सही विकल्प है वो है फर्स्ट का सी यानी ऑस्ट्रेलिया। फर्स्ट का सी एकदम सही यहाँ पर है। देखिए बात यहाँ पर अगर वही ऑस्ट्रेलिया की, तो मैं बताना चाहिए कि यहाँ की जो कैपिटल है वो है कैनबरा और यहाँ की जो करेंसी है वो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। बात करें यहाँ पर जापान की, तो जापान की जो करेंसी है वो है यहाँ पर येन और यहाँ की जो कैपिटल है वो है टोक्यो। लास्ट में यहाँ पर है अमेरिका, तो अमेरिका की जो कैपिटल है वो है वॉशिंगटन डीसी और यहाँ की करेंसी है अमेरिकन डॉलर। तो जो फर्स्ट का सी है ऑस्ट्रेलिया एकदम सही यहाँ पर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है ग्रीन मफलर संबंधित है। तो आपके जो विकल्प है इस प्रकार है। पहला आपका यहाँ पर है मृदा प्रदूषण, दूसरा है वायु प्रदूषण, तीसरा है ध्वनि प्रदूषण, चौथा है जल प्रदूषण। तो आपका दिए हुए ऑप्शन में से सही विकल्प को सेलेक्ट करना है। इसका राइट ऑप्शन बताइए क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। तो मैं बता दूं इसका जो सही विकल्प है वो है सेकंड का सी यानी ध्वनि प्रदूषण। कुछ फैक्ट बता दूं उसके बारे में। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा होगा कि जब हाईवे पे गाड़ी चलती है तो उसके साइड में पेड़ लगे होते हैं, उसके साइड में पेड़ लगे होते हैं। एक्चुअली पेड़ का वर्क क्या होता है, काम क्या होता है कि जब ये गाड़ियाँ चलती हैं तो उनसे काफ़ी आवाज़ निकलती है और जो साइड में पेड़ लगे होते हैं इनका काम क्या होता है कि ये इनमें से निकलने वाली ध्वनि को, आवाज़ को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और जिससे हमारा ध्वनि प्रदूषण नहीं होता है। तो इसी टर्म्स में ग्रीन मफलर टर्म्स को लाया गया था। तो जो सेकंड का राइट ऑप्शन है वो है सी यानी ध्वनि प्रदूषण। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि सूर्य का निकटतम ग्रह कौन सा है। आपको बताना है कि सूर्य का निकटतम ग्रह कौन सा है। मंगल होगा, बृहस्पति होगा, शुक्र होगा या फिर बुध होगा। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या है। आपको यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है। और फ्रेंड्स काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, I hope कि आप राइट ऑप्शन तक पहुंच गए होंगे। तो इसका जो सही विकल्प है वो है थर्ड का डी बुध। और इसे हम लोग मरकरी भी बोलते हैं, इसे हम लोग मरकरी भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स आपको जैसा पता होगा कि सूर्य के नज़दीक होने के बावजूद भी सबसे गर्म ग्रह पता कौन सा आपको है? वो है शुक्र। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है तो आपका सही ऑप्शन होगा शुक्र। सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? वो है बुध। देखिए इसका रीजन क्या है, शुक्र ग्रह इतना ज़्यादा गर्म क्यों है? क्योंकि जैसा जानते हैं कि जो शुक्र ग्रह का जो वायुमंडल है वो सी ओ टू से बना हुआ है और सी ओ टू की खास बात क्या होता है कि ये गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेती है और जो 90 से लेकर 95% तक सी ओ टू आपकी शुक्र ग्रह में मौजूद है, इसलिए शुक्र ग्रह बहुत ज़्यादा गर्म ग्रह है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। नज़दीक तो बुध ग्रह है, लेकिन सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह आपका शुक्र ग्रह है। देखिए, अगर बात करें हम लोग सीक्वेंस की, तो देखिए पहले आपका बुध आता है, फिर शुक्र आता है, फिर पृथ्वी आता है, फिर मंगल आता है, फिर आपका बृहस्पति आएगा, फिर शनि, अरुण, वरुण। तो ये आपके टोटल आठ ग्रह हो गए। तो जो शुरुआत के चार ग्रह होते हैं कौन कौन से? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आपके ठोस होते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सॉलिड होते हैं, मतलब यहाँ पे लैंड होती है, ये कह सकते हैं हम, यहाँ पे सॉलिड होते हैं, ठोस होते हैं। और जो लास्ट के चार ग्रह होते हैं कौन कौन से? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आपके गैस फॉर्म में होते हैं, मतलब यहाँ पे लैंड नहीं होती। यहाँ पे अगर आप सपोज आप पहुंच जाते हैं वहाँ पर और आप खड़े होने की कोशिश कोशिश करते हैं तो वहाँ पे आप खड़े नहीं हो पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे गैस है, तो आप वहाँ पे खड़े नहीं हो पाएंगे, मतलब वहाँ पे लैंड नहीं है। तो जो शुरुआत के चार ग्रह होते हैं वो ठोस होते हैं और जो लास्ट के जो चार ग्रह होते हैं वो आपके गैसेस फॉर्म में होते हैं। और फ्रेंड्स, इनके बीच में जो होते हैं उनको हम बोलते हैं क्षुद्र ग्रह बोलते हैं। तो ये सब इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए कि शुरुआत के चार ग्रह ठोस होते हैं और लास्ट के चार ग्रह आपके गैस फॉर्म में होते हैं, और इन आठों ग्रह के जो बीच में होता है वो आपका होता है क्षुद्र ग्रह होता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी ग्रह को लेके। तो जो थर्ड का राइट ऑप्शन है वो है थर्ड का डी, बुध ग्रह। देखिए बुध ग्रह नजदीक तो है, लेकिन सबसे जो गर्म ग्रह है वो आपका शुक्र है। तो थर्ड का डी एकदम सही यहाँ पर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति है। तो आपके विकल्प इस प्रकार है। पहला ऑप्शन यहाँ पर है विटामिन, दूसरा है प्रोटीन, तीसरा है वसा, चौथा है कार्बोहाइड्रेट। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? आपको सही विकल्प का चयन करना है। विटामिन होगा, प्रोटीन होगा, वसा होगा या फिर कार्बोहाइड्रेट होगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है फोर्थ का बी, यानी प्रोटीन। प्रोटीन एकदम सही है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नदी के नाम से जानी जाती है? आपको बताना है कि जो तिब्बत की सांगपो नदी है वो भारत में किस नदी के नाम से जानी जाती है। तो आपके जो विकल्प हैं इस प्रकार है। पहला आपके यहाँ पर है गंगा, दूसरा है यमुना, तीसरा है ब्रह्मपुत्र, चौथा है सिंधु। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? आपको सही विकल्प का चयन करना है। आपके पास तीन सेकंड है। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? तो बता दूं इसका जो राइट ऑप्शन है वो है फिफ्थ का सी, यानी ब्रह्मपुत्र। या फ्रेंड्स, इसका राइट ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र। देखिए बात करें ब्रह्मपुत्र की, तो ये तीन जगह से होकर बहती है। कहाँ से? तिब्बत में, भारत में तथा बांग्लादेश में। देखिए ब्रह्मपुत्र का जो उद्गम है वो तिब्बत के पुरंग जिले में स्थित मानसरोवर झील से होता है। तो जो जो ब्रह्मपुत्र है इसका जो उद्गम है वो तिब्बत से ही होता है और तिब्बत के कहाँ से? पुरंग जिले से होता है। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन थी ब्रह्मपुत्र को लेके। देखिए तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को हम लोग सांगपो बोलते हैं, भारत में ब्रह्मपुत्र ही बोला जाता है और बांग्लादेश में इसको हम लोग जमुना बोलते हैं। और गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि जो भारत की नदी गंगा है इसको हम लोग बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं। और जब गंगा और ब्रह्मपुत्र जब आपस में मिल जाती हैं तो इसे हम लोग मेघना कहते हैं। देखिए कुछ इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए कि जब गंगा और ब्रह्मपुत्र जब आपस में मिलती हैं तो इसको हम लोग मेघना बोलते हैं और लास्ट में जाके बंगाल की खाड़ी में मिल जाती हैं। तो फिफ्थ का जो सही विकल्प है वो है सी, यानी ब्रह्मपुत्र।
चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि दूध से दही बनने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो आपके विकल्प इस प्रकार है। पहला विकल्प आपका यहाँ पर है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा है आसवन, तीसरा है किण्वन, चौथा है स्टेरिलाइजेशन। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? प्रकाश संश्लेषण होगा, आसवन होगा, किण्वन होगा या फिर स्टेरिलाइजेशन होगा। तो इसका जो सही विकल्प है वो है सिक्स्थ का सी यानी किण्वन, और इसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं फर्मेंटेशन। या फ्रेंड्स कभी-कभी हिंदी ना देके इंग्लिश दे सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि किण्वन को हम लोग बोलते हैं फर्मेंटेशन। अच्छा फ्रेंड, जो दूध से जो दही बनता है उसमें सहायक आपका क्या होता है? तो लैक्टोबैसिलस आपका होता है, वो आपका क्या करता है, दूध से दही बनाने का काम करता है। तो जो सिक्स का राइट ऑप्शन है वो है सी यानी किण्वन, और उसको हम लोग बोलते हैं फर्मेंटेशन ही बोलते हैं। तो सिक्स का सी एकदम सही यहाँ पर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल मुख्यालय अवस्थित है, तो कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है, सिडनी में है, एम्स्टर्डम में है या फिर नागासाकी में है। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? न्यूयॉर्क होगा, सिडनी होगा, एम्स्टर्डम होगा या फिर नागासाकी होगा। और I hope कि इसका आंसर आपको पता होगा क्योंकि काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। तो जो सेवन का राइट ऑप्शन यहाँ पर है वो है एम्स्टर्डम। सिक्स का सी एकदम सही है यहाँ पे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि जोग जलप्रपात नदी से संबंधित है। आपको तो बताना है कि जो जोग जलप्रपात है वो किस नदी से संबंधित है। तो आपके विकल्प हैं गोदावरी, दूसरा है पद्मा, तीसरा है शरावती, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या है? गोदावरी होगा, गंगा होगा, शरावती होगा या फिर इनमें से कोई नहीं होगा। तो I hope कि अब तक आपके माइंड में राइट ऑप्शन आ गया होगा क्योंकि काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। इसका जो राइट ऑप्शन है वो है एर्थ का सी यानी शरावती। और बता दूं कि जो आपका जोग जलप्रपात है ये आपका कर्नाटक में स्थित है और ये चार छोटे छोटे जलप्रपातों से मिलकर बना है। कौन कौन से हैं वो? राजा, रॉकेट, रोरर और दामबलाचे। तो आपको ये भी साथ में पता होना चाहिए कि जो आपका जोग जलप्रपात है वो आपके चार छोटे छोटे जलप्रपात से मिलकर बना हुआ है। तो कौन कौन से हैं? राजा, रॉकेट, रोरर और दामबलाचे। इसको हम लोग जेरसप्पा के नाम से भी जानते हैं। आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए कि इसका एक नाम जेरसप्पा भी है। तो जो एर्थ का राइट ऑप्शन है वो है एर्थ का सी यानी शरावती। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि विजय स्तंभ जो है वो कहाँ स्थित है। आपको बताना है कि जो विजय स्तंभ है ये कहाँ स्थित है। तो आपके विकल्प इस प्रकार हैं। पहला आपका ऑप्शन यहाँ पर है दिल्ली, दूसरा है चित्तौड़, तीसरा है जयपुर, चौथा है आगरा। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? दिल्ली होगा, चित्तौड़ होगा, जयपुर होगा या फिर आगरा होगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो नाइन्थ का बी है, चित्तौड़ है। कुछ बता दूं इसके बारे में कि विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ के चित्तौड़ किले में स्थित है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो आपका विजय स्तंभ है ये चित्तौड़गढ़ के चित्तौड़ किले में स्थित है। इस स्तंभ का निर्माण महाराणा कुंभा ने चौदह ईस्वी में करवाया था। इस स्तंभ को कीर्ति स्तंभ भी कहा जाता है। या फ्रेंड्स, ये भी सब पता होना चाहिए आपको इसके बारे में कि इस स्तंभ का निर्माण महाराजा कुंभा जी ने करवाया था कब? 1448 में, और इस स्तंभ को हम लोग कीर्ति स्तंभ के नाम से भी जानते हैं। तो जो नाइन्थ का सही ऑप्शन है वो है बी यानी चित्तौड़। नाइन्थ का बी यहाँ पे एकदम सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, पुस्तक एक यहाँ पर है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। या फ्रेंड्स यहाँ पे माफ करिएगा, यहाँ पे लॉन्ग होगा, गलती से लॉन्ग लिख गया, लॉन्ग होगा। तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम के लेखक कौन है? तो आपके जो विकल्प हैं वो इस प्रकार है। पहला आपका यहाँ पर है ओब्रे मैनन, दूसरा है नेल्सन मंडेला, तीसरा है ऑंग सान सू की, चौथा है सोली सोराबजी। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? माफ करिएगा यहाँ पे लॉन्ग लिख गया, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग होगा, long walk to freedom. Aubrey Manan होंगे, नेल्सन मंडेला जी होंगे, ऑंग सान सू की होंगे या फिर सोली सोराबजी होंगे। तो इसका जो सही विकल्प है वो है टेंथ का बी यानी नेल्सन मंडेला। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि गोल्डन चावल एक प्रचुरतम स्रोत है, कि जो गोल्डन चावल है इसमें कौन से विटामिन पाई जाती है? तो आपके जो विकल्प हैं वो इस प्रकार है। पहला आपका यहाँ पर है विटामिन ए, दूसरा है विटामिन बी ट्वेल्व, तीसरा है विटामिन सी, चौथा है विटामिन डी। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? विटामिन ए होगा, विटामिन बी ट्वेल्व होगा, विटामिन सी होगा या फिर विटामिन डी होगा? बता दो इसका जो सही विकल्प है वो है विटामिन ए। या friends right answer is vitamin A. देखिए विटामिन ए को हम लोग रेटिनॉल के नाम से भी जानते हैं, मतलब कह सकते हैं कि जो विटामिन ए का रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल। और विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी हो जाती है, जिससे इंसान को अंधेरे में कम दिखाई देता है। देखिए अंधेरे में तो किसी को नहीं दिखाई देता है, बट काफ़ी हद तक आप अंधेरे में देख सकते हैं, लेकिन अगर किसी इंसान को रतौंधी बीमारी हो जाती है तो उसे एकदम दिखाई नहीं देगा, और ये विटामिन ए की कमी से होता है और इसका नाम है रेटिनॉल। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है विटामिन बी ट्वेल्व, इसका नाम है, रासायनिक नाम है साइनोकोबाल्मिन, या फ्रेंड्स साइनोकोबाल्मिन। और विटामिन सी जो है इसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। देखिए आपको ऐसा पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में आपसे ये भी पूछ सकता है कि विटामिन सी का रासायनिक नेम क्या है, तो हम लोग इस, इसको जानते हैं एस्कॉर्बिक एसिड से। और जो ये आपका एस्कॉर्बिक एसिड होता है ये खट्टे फलों में पाया जाता है, जैसे आपका संतरा हो गया, नींबू हो गया ना, तो इसमें आपको मिलेगा विटामिन सी। और लास्ट आपका यहाँ पर है विटामिन डी, जिसका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। जी फ्रेंड्स इसका नाम है कैल्सीफेरॉल। और देखिए विटामिन जो डी का जो मेन सोर्स है वो है सूर्य, तो विटामिन डी हमें सूर्य से मिलता है यानी सन से मिलता है। तो यहाँ पे जो सही विकल्प है वो है इलेवेंथ का ए यानी विटामिन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि पशुपति संप्रदाय का संस्थापक कौन था? आपको बताना है यहाँ पर कि पशुपति संप्रदाय का संस्थापक कौन था। तो आपके जो विकल्प है वो इस प्रकार है। पहला आपका यहाँ पर है उदिताचार्य, दूसरा है लकुलीश, तीसरा है शंकराचार्य, चौथा है भैरवाचार्य। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? उदिताचार्य होगा, लकुलीश होगा, शंकराचार्य होगा या फिर भैरवाचार्य होगा? तो बता दो इसका जो सही विकल्प है वो है ट्वेल्थ का बी, यानी बारहवें का जो बी है वो एकदम सही है।
चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे पर हैं? मतलब आपको बताना है यहाँ पर कि भारत के ऐसे कितने राज्य हैं जो समुद्र के किनारे बसे हुए हैं। तो आपके जो ऑप्शन है इस प्रकार हैं, पहला आपका यहाँ पर है सात, दूसरा है आठ, तीसरा है दस, चौथा है नौ। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? सात होगा, आठ होगा, दस होगा या फिर नौ होगा? तो ये भी काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, तो अब तक आप सही विकल्प तक पहुंच गए होंगे। इसका जो सही विकल्प है वो है तेरह का डी यानी नौ यानी नाइन। तो नौ ऐसे राज्य हैं जो समुद्र के किनारे बसे हुए हैं। तो कौन कौन से हैं? तो पहला आपका गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरला। तो ये आपके जो पांच राज्य हो गए, ये आपके पश्चिमी राज्य हो गए। अब बात करें अगर चार पूर्वी राज्य के तो कौन कौन से हैं? पहला आपका है तमिलनाडु, दूसरा है आंध्र प्रदेश, तीसरा है उड़ीसा, चौथा है कोलकाता। ये आपके चार राज्य पूर्वी राज्य हो गए। देखिए फिर से एक बार मैं रिपीट कर, कर देता हूँ कि भारत में टोटल नौ राज्य हैं जो समुद्र के किनारे बसे हुए हैं। कौन कौन से हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और कोलकाता। तो जिसमें गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरला है, ये आपके पश्चिमी राज्य हैं, जबकि आपके तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है और कोलकाता है, आपके ये चार पूर्वी राज्य हैं। तो टोटल आपके नौ राज्य हो गए और जिसका जो राइट ऑप्शन है वो है तेरह का डी यानी नौ, एकदम सही यहाँ पर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि गदर पार्टी का मुख्यालय था। आपको बताना है कि गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित था। तो आपके विकल्प इस प्रकार हैं। पहला आपका यहाँ पर है सैन फ्रांसिस्को, दूसरा है मद्रास, तीसरा है न्यूयॉर्क, चौथा है कलकत्ता। तो आपको बताना है कि सही विकल्प क्या है, सैन फ्रांसिस्को होगा, मद्रास होगा, न्यूयॉर्क होगा या फिर कलकत्ता होगा। तो बता दूं इसका जो सही विकल्प है वो है चौदह का ए यानी San Francisco. Friends, Ghadar party की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में 1913 में अंग्रेजी साम्राज्य को खत्म करने के उद्देश्य से हुई थी और इसके जो संस्थापक थे वो थे सोहन सिंह भकना जी। जी हाँ फ्रेंड्स, सोहन सिंह भकना जी इसके संस्थापक थे। तो आपको ये भी साथ में पता होना चाहिए, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे तो इसका सही विकल्प होगा सोहन सिंह भकना। तो जो चौदह का एकदम सही जवाब है वो है ए यानी सैन फ्रांसिस्को। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि महाभारत का मौलिक नाम है। आपको बताना है महाभारत का मौलिक नाम है बृहत कथा, राजतरंगिणी, कथा सागर या फिर जय संहिता। तो बताइए सही विकल्प क्या है। तो बता दूं इसका जो राइट ऑप्शन है वो है पंद्रह का डी यानी जय संहिता। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है अनहैप्पी इंडिया के लेखक हैं। आपको बताना है कि अनहैप्पी इंडिया जो बुक है उसके लेखक कौन है। तो आपके ऑप्शन इस प्रकार है। पहला आपका यहाँ पर सावरकर जी, दूसरा है रविन्द्रनाथ टैगोर जी, तीसरा है रफीक जी, चौथा है लाला लाजपत राय जी। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, ए है, बी है, सी है या डी है। तो बता दूं इसका जो सही विकल्प है वो है सोलह का डी यानी लाला लाजपत राय जी। तो जो सोलह का डी है एकदम सही है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र कहलाता है।
बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो आपके विकल्प इस प्रकार हैं। पहला आपका ऑप्शन यहाँ पर है एनिमोमीटर, दूसरा है रेन गेज, तीसरा है नेफोस्कोप, चौथा है पायरोस्कोप। आपको यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है। एनिमोमीटर होगा, रेन गेज होगा, नेफोस्कोप होगा या फिर पायरोस्कोप होगा। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या है? तो बता दो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है सत्रह का सी यानी नेफोस्कोप। देखिए नेफोस्कोप का हम लोग यूज क्यों करते हैं? जैसा कि क्वेश्चन में लिखा हो कि बादलों की अगर दिशा नापनी है, गति नापनी है, तो हम लोग नेफोस्कोप का यूज करते हैं। तो बादलों की प्रवाह गति तथा दिशा को मापने का यंत्र है जिसका नाम है नेफोस्कोप, और इसे हम लोग हिंदी में मेघ मापी भी बोलते हैं। जी फ्रेंड्स, हम लोग इसे हिंदी में मेघ मापी भी बोलते हैं। देखिए पहला यहाँ पर है एनिमोमीटर, तो इसका यूज हम लोग करते हैं पवन वेग यानी हवा के जो स्पीड होती है उसको नापने के लिए हम लोग एनिमोमीटर का यूज करते हैं। और जो आपका रेन गेज है इससे हम लोग वर्षा को नापने के लिए यूज करते हैं कि कितने सेंटीमीटर की वर्षा हुई है। तो ये है, तो जो सत्रह का एकदम सही है वो है सत्रह का सी यानी नेफोस्कोप। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? या फ्रेंड्स शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो आपको जो विकल्प है वो है लाहौर, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है सासाराम, चौथा है आगरा। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या है? लाहौर होगा, दिल्ली होगा, सासाराम होगा या फिर आगरा होगा? देखिए ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। क्वेश्चन ईजी हो या टफ हो आपको पढ़ना जरूर पड़ेगा। और अक्सर हम लोग ना ईजी क्वेश्चन को गलती करके चले आते हैं, तो आपको सारे क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा, आपको क्वेश्चन आता हो चाहे ना आता हो। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है अट्ठारह का सी यानी सासाराम में। ये फ्रेंड्स अट्ठारह का सी एकदम सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? आपको बताना है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है। आपके विकल्प हैं उड़ीसा, दूसरा है मदुरई, तीसरा है जयपुर, चौथा है आगरा। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या है? उड़ीसा है, मदुरई है, जयपुर है या फिर आगरा है? और I hope कि अब तक आपने राइट आंसर को सोच लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है उन्नीस का बी यानी मदुरई। और फ्रेंड्स आपका जो मदुरई है वो आपका तमिलनाडु में पड़ता है। तो आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए कि आपका मदुरई कहाँ पर है, तो आपका सही विकल्प होगा तमिलनाडु। तो उन्नीस का भी एकदम सही है। चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे और बताइए इसका लास्ट क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आपका क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है। तो आपका जो ऑप्शन है वो है आकाशगंगा, दूसरा है नक्षत्र, तीसरा है एंड्रोमीडा, चौथा है सौरमंडल। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या है? आकाशगंगा होगा, नक्षत्र होगा, एंड्रोमीडा होगा या फिर सौरमंडल होगा। तो जो बीस का राइट ऑप्शन है वो है बीस का बी यानी नक्षत्र। और नक्षत्र हम लोग हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्स्टिलेशन, या फ्रेंड्स हम लोग उसको बोलते हैं कॉन्स्टिलेशन। आपने इसका नाम सुना जरूर होगा। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कुछ थे आज samanya adhyayan को लेके, और I hope कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। So friends thank you so much, thanks for watching, keep supporting, keep.